तो ये पंचतंत्र की कहानियाँ सभी को पसंद आती है। इससे क्या होता है, हमें मोरल मिलता है, नैतिक शिक्षा मिलता है। तो चलिए पढ़ते हैं। कहानी का टाइटल है lion and the hare. Hare में होता है खरगोश। देखिए लिखा हुआ, it was a dense forest, lot of animals lived there with harmony. देखिए हार्मनी में होता है एकता। एक घना जंगल था, ढेर सारे जानवर एकता के साथ वहां रहते थे, यानी झगड़ा बिल्कुल नहीं होता था। No animal would kill each other for food. कोई भी जानवर भोजन के लिए एक दूसरे को नहीं मारते थे। But there was one that killed other animals, not just for food but to show his prowess, the cruel lion. देख क्रूअल मीन्स होता है क्रूर, निर्दयी, जो, जो दया नहीं दिखाता है। प्राउस मीन्स क्या होता है? साहस। ठीक है, प्राउस मीन्स होता है साहस। ठीक है, बोला जा रहा है कोई भी जानवर भोजन के लिए एक दूसरे को नहीं मारते थे, लेकिन एक था जो दूसरे जानवरों को मारता था, सिर्फ भोजन के लिए नहीं बल्कि अपना साहस दिखाने के लिए। तो भोजन के लिए मार रहे तो चलिए बोल सकते हैं कि हाँ भोजन के लिए मार रहा है, लेकिन जो एक जानवर था ना जो दूसरे जानवरों को मारता था सिर्फ भोजन के लिए नहीं बल्कि अपना साहस दिखाने के लिए, ठीक ना, अपना साहस दिखाने के लिए, वो दिखाने के लिए कि हम मेरे में कितना ताकत है, तुम सबसे ज़्यादा ताकत है, ये दिखाने के लिए ना वो दूसरे जानवरों को मारता था और भोजन के लिए भी मारता था। वो कौन था? The cruel lion, निर्दयी शेर। It was becoming intolerable for the animals to see their family and friends being killed. अपने परिवार और दोस्तों को मरता हुआ देखना जानवरों के लिए असहनीय हो रहा था। देखिए इनटोलरेबल मीन्स होता है न सहने योग्य, जिसको नहीं सहा जा सकता। All animals gathered to find a solution to the problem. सभी जानवर समस्या का एक समाधान ढूंढने के लिए जमा हुए। ठीक है, ये जो समस्या था ना इसका समाधान ढूंढने के लिए सभी जानवर जमा हुए। गेदर मीन्स होता है जमा होना, ईटी लगा दिया तो we to हो गया। He is killing so many of us every day. If it goes on there will not be any animal left in the forest soon, said the bear. देखिए लीव का we to we three क्या होता है? लेफ्ट होता है। ठीक है, लीव मीन्स होता है छोड़ना। भालू ने कहा वह प्रतिदिन हम में से कईयों को मार रहा है, अगर ऐसा जारी रहा तो जल्द ही जंगल में कोई भी जानवर नहीं बचेंगे। तो भालू क्या बोला ना कि ये जो शेर है ना, निर्दयी शेर, क्रूअल lion, वो हमें से कईयों को प्रतिदिन मार रहा, कईयों को मार रहा है, क्योंकि वो सिर्फ भोजन के लिए नहीं मारता, अपना ताकत दिखाने के लिए भी मारता है, ठीक है। भोजन के लिए मारता तो चलता कि वो रोज डेली डेली कुछ ही जानवर मर पाते, लेकिन ढेर सारे मर रहे थे क्योंकि वो बहुत ही निर्दयी था। तो भालू बोला अगर ऐसा ही जारी रहेगा तो जंगल में जल्द ही कोई भी जानवर नहीं बचेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या वी फाइव लगा हुआ था, सिंपल प्रेजेंट टेंस, यहाँ पर विल लगा हुआ है, यानी क्या सिंपल फ्यूचर टेंस वाला है स्ट्रक्चर। तो देखिए भविष्य में अगर दो काम होता है ना, एक के बाद जब दूसरा होता है तो पहले वाले के साथ हम लोग सिंपल प्रेजेंट टेंस इस्तेमाल करते हैं और दूसरे वाले के साथ हम लोग सिंपल फ्यूचर टेंस इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए यहाँ पर कंडीशन लगा हुआ, अगर ऐसा जारी रहेगा तो, तो यहाँ पर if it goes on simple present tense. They approached the lion and asked him to stop killing so many animals every day. वे सभी शेर के पास पहुंचे और प्रतिदिन इतने सारे जानवरों को मारने से रोकने के लिए बोले। बोले ना कि आप प्रतिदिन इतने सारे जानवरों को मारते हैं तो ये बंद कीजिए। Lion thought for a minute and said, all right, I will not kill anyone, but one of you has to come every day to be my meal. शेर एक मिनट के लिए सोचा। थॉट क्या है, थिंक का भी टू है यहाँ पर। शेर एक मिनट के लिए सोचा और बोला, ऑल राइट, ठीक है, I will not kill anyone, मैं किसी को नहीं मारूंगा, लेकिन तुम में से एक प्रतिदिन मेरा भोजन बनने के लिए आना पड़ेगा। तो शेर क्या बोला, शेर बोला कि ठीक है, ऑल राइट, मैं किसी को नहीं मारूंगा, लेकिन तुम में से एक को प्रतिदिन मेरा भोजन बनने के लिए यहाँ आना पड़ेगा। The day you don't come up I will kill you all, the animals agreed. शेर आगे क्या बोला, जिस दिन तुम नहीं आओगे मैं तुम सभी को जान से मार दूंगा। The animals agreed, जानवर सब सहमत हो गए, ठीक है ना, जानवर सब मान गए। वो बोले कि ठीक है, आपके पास एक एक जानवर ना प्रतिदिन आएगा और फिर आप उसको मार दीजिएगा और खा लीजिएगा। Now every day one animal would go to the lion's den and offer itself to the lion. देखिए डेन में से होता मांद होता, मांद गुफा। अब प्रतिदिन एक जानवर शेर के गुफा में जाता और शेर के सामने खुद को प्रस्तुत करता, खुद को पेश करता, किस लिए, खाने के लिए। It went on for days. तो गो ऑन में होता जारी रहना, तो गो का भी टू वेंट होता, तो वेंट ऑन मीन्स हो गया जारी रहा।
तो बोला जा रहा है यह कई दिनों तक जारी रहा, ठीक है ना, यहाँ पर कई का सेंस छिपा हुआ। One day it was hare's turn to be the lion's meal. एक दिन शेर का भोजन बनने के लिए खरगोश की बारी थी, ठीक है ना। एक दिन किसकी बारी थी? शेर का भोजन बनने के लिए खरगोश की बारी थी। While on his way to the lion's den he saw a well and came up with a bright idea. बोला जा रहा जब वह शेर के मांद यानी शेर के गुफा जाने के लिए अपने रास्ते में था, वह एक कुआँ देखा और एक बढ़िया विचार उसके दिमाग में आया, ठीक है। किसके दिमाग में? खरगोश के दिमाग में। ब्राइट आइडिया यानी बढ़िया विचार, ब्राइट मीन्स चमकीला भी होता है, तो यहाँ पर चमकीला नहीं है, ब्राइट आइडिया मीन्स बढ़िया विचार, ठीक है। बढ़िया विचार कब आया? जब वो शेर के गुफा में जा रहा था, तो अपने रास्ते में था ना, तो एक कुआँ को देखकर उसको एक बढ़िया विचार आया। He wandered around in the forest and reached the lion's den in the evening. बोला जा रहा वह जंगल में इधर उधर भटका और शाम में शेर की गुफा पहुँचा, ठीक ना। दिन भर क्या है, दिन भर वो भटकता रहा जंगल में और शाम में शेर के जो गुफा है वहां पहुंचा। The lion was livid with anger. शेर गुस्से से लाल था, ठीक ना, क्योंकि वो सुबह में उसको पहुंचना था ना, तो अब शाम में पहुंच रहा था, वो सुबह से शाम तक वो भूखा था, तो शेर गुस्से से लाल था। एंगर मीन्स होता गुस्सा, लिविड मीन्स होता लाल होना, ठीक ना, तो शेर गुस्से से लाल था। ही आस्क्ड, वह पूछा, He asked the hare, where have you been all day? शेर ने खरगोश से पूछा, तुम पूरे दिन कहाँ थे? Hare replied, your majesty, I was on my way to your den, but another lion stopped me. He claimed to be the new king of the jungle. Reply में होता जवाब देना, तो वाई को हटाकर आई किए हैं, फिर ईडी लगाए तो भी टू हो गया। खरगोश ने जवाब दिया, महाराज मैं आपकी गुफा आने के लिए रास्ते में था, लेकिन दूसरा शेर मुझे रोक दिया। He claimed to be the new king of the jungle. वह जंगल का नया राजा होने का दावा करता था। ठीक ना, बोला ना खरगोश की एक शेर हमको, जो दूसरा शेर है वो रोक लिया, वो दावा करता है ना कि वो इस जंगल का राजा है। The lion roared, where is that lion, bring him here.
शेर दहाड़ा, वह शेर कहाँ है? Bring him here, उसको यहाँ लाओ। Hare said he is in the middle of the forest and wants to have a fight with you to prove his supremacy. ठीक है, सुप्रीमेसी मीन्स क्या होता है? सर्वोच्चता, ठीक है ना, सर्वोच्चता। खरगोश ने कहा वह जंगल के बीचों बीच है, ठीक ना। कहने का मतलब क्या हुआ, जंगल के बीचों बीच रहता है और अपनी सर्वोच्चता साबित करने के लिए आपसे एक लड़ाई करना चाहता है। खरगोश ने कहा वह जंगल के बीच में है, यानी वह जंगल के बीचों बीच रहता और अपनी सर्वोच्चता साबित करने के लिए आपसे एक लड़ाई लड़ना चाहता है। Hare guided the lion to the well. खरगोश कुएं तक शेर को रास्ता दिखाया। गाइड में होता है रास्ता दिखाना, पथ प्रदर्शित करना। Hare said it seems the other lion is scared and hiding in the well. खरगोश ने कहा इट सीम्स, ऐसा लगता है कि दूसरा शेर डरा हुआ है और कुएं में छिपा हुआ है। तो खरगोश क्या बोला, ऐसा लगता है ना कि दूसरा शेर भयभीत है और कुएं में छिपा हुआ है। Lion peeped into the well. देखिए पिप मीन्स क्या होता है, झांकना, ठीक है, झांकना। ईडी लगा दिए तो वीटो हो गया। Lion peeped into the well, शेर कुएं में झांका। He saw his reflection and thought it was another lion. वह अपने प्रतिबिंब को देखा और सोचा कि यह दूसरा शेर है। He roared loudly with anger and jumped into the well. वह गुस्से से जोर से दहाड़ा, गुस्से से जोर से दहाड़ा और कुएं में कूद गया। And it became the end of cruel lion. और क्रूर शेर का अंत हो गया। ठीक है, इस प्रकार से क्रूर शेर का अंत हो गया। जैसा आप फोटो में देख सकते हैं, ये खरगोश है, ये शेर कुआं में उछल रहा है।